Hello dear students, I am your Sudesh ma'am. आज की इस वीडियो में हम रीड करेंगे लेसन 15, 17, 18, 19, 20, 21 और 22। आपको मैंने जो जीके का सिलेबस था वो सारा ग्रुप में डाल दिया है, बता दिया है। तो जितने भी लेसन्स आपके एनुअल एग्जाम्स में आएंगे उनकी वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा देती हूँ। तो आज हम देख लेते हैं लेसन 15 पहले, एनिमल सर्वाइविंग इन कोल्ड। तो जो हमारा लेसन 15 है उसमें ये बताया गया है कि जो कोल्ड एरियाज होते हैं, कोल्ड रीजन्स होते हैं, उनमें एनिमल्स कैसे सर्वाइव करते हैं, कौन-कौन से एनिमल्स हैं और वो कहाँ पे पाए जाते हैं। तो identify the animals, write their names and places of their existence. तो हमें एनिमल्स की कुछ पिक्स दी गई हैं, इनको आइडेंटिफाई करना है, उनके नेम्स राइट करने हैं और उनका रहने का एग्जिस्टेंस होता है जो रहने का रहना, तो रहने के जो स्थान है कहाँ पे पाए जाते हैं ये बताना है। तो फर्स्ट जो पिक्स है हमारी उसमें है पेंगुइन। तो ये इसका प्लेस कहाँ पे है, अंटार्कटिका। कहाँ पे पाया जाता है ये, अंटार्कटिका में। सेकंड है शेमियोस। शेमियोस कहाँ पे पा-, मिलता है बेटा, mountain of Europe and Asia. जो एशिया और यूरोप के पहाड़ी इलाके हैं, माउंटेन हैं, वहाँ पे ये मिलता है। थर्ड जो पिक है उसमें है रॉक माउंटेन गोट। पहाड़ी जो ये गोट है ये कहाँ पे मिलती है, नॉर्थ अमेरिका। फोर्थ में है लेपर्ड। लेपर्ड कहाँ पे पाया जाता है, ये मिलता है हिमालय माउंटेन्स। जो हिमालय माउंटेन है हमारा, वहाँ की जो पहाड़ियाँ हैं उनमें मिलता है ये सब जगह। फिफ्थ है जाइंट पेंडा। जाइंट पेंडा कहाँ पे मिलता है, जाइंट पेंडा मिलता है बच्चों सेंट्रल चाइना में। और जो बेंगो है वो मिलता है आपका अफ्रीका में। अब जो क्विक क्विज है वो देख लेते हैं। Which is the largest rodent found in South Africa. सबसे रोडेंट होते हैं बच्चों जो ये कुतरने वाले एनिमल्स होते हैं, जैसे गिलहरी है, स्क्वेरल जिसको बोलते हैं वो। तो लार्जेस्ट रोडेंट साउथ अफ्रीका में कहाँ पे मिलता है, तो ये मिलता है बच्चों कैपिबेरा में। सेकंड क्वेश्चन है, which is the heaviest flightless bird of parrot species found in New Zealand. जो सबसे हेवीएस्ट फ्लाइट हेवीएस्ट है और फ्लाइटलेस मतलब न उड़ने वाला बर्ड है, पैरट की स्पेसीज का है वो, और न्यूजीलैंड में पाया जाता है, कौन सा है वो है बच्चों आपका केकेपो। थर्ड क्वेश्चन है, which is only flying mammal. Flying mammal कौन सा है, सिर्फ जो अकेला मैमल है, मैमल होते हैं बच्चों the animals that give birth to the same, जो अपने जैसे ही मतलब बिल्कुल अपने जैसे स्पेसीज को बर्थ देते हैं, जैसे ह्यूमन बींग्स हैं, कैट है, डॉग है। तो ऐसा एक मैमल है जो सिर्फ, सिर्फ अकेला है जो उड़ सकता है, वो है बैट। फोर्थ है बच्चों, which is the Marsupial herbivores having pouch animals native of Australia. Australia का रहने वाला है और हर्बीवोर्स है और उसके मतलब पाउच होती है बच्चों जिसके पॉकेट बनी होती है। कौन सा है? वो है बच्चों कैंगरू। फिफ्थ है which animal makes laugh like laugh like sound. हंसने जैसी आवाज़ कौन सा एनिमल करता है? वो है चिंपेंजी। सिक्स क्वेश्चन है बच्चों, which water animal sleeps with one eye open. कौन सा ऐसा वाटर एनिमल है जो एक आई को ओपन करके सोता है? तो वो आपकी डॉल्फिन फिश। सेवन्थ क्वेश्चन है, which bird can imitate the sounds of many birds and insects. कौन सा बर्ड है जो कई सारे बर्ड्स की और इंसेक्ट्स की साउंड को इमिटेट मतलब नकल कर सकता है? वो है आपका मोकिंग बर्ड, नेम ही है उसका, मोकिंग होता है, मोक होता है बच्चों नकल करना, तो उस बर्ड का नेम ही है मोकिंग बर्ड, नकलची पक्षी। एट्थ क्वेश्चन है, which reptile can which reptile can move its eyes in two separate directions. कौन सा ऐसा रेप्टाइल होता है रेंग के चलने वाले, रेंगने वाले, जैसे स्नैक स्नेक है और बहुत सारे इंसेक्ट्स होते हैं जो रेंग के चलते हैं, तो वो कौन सा ऐसा रेप्टाइल है जो दोनों डायरेक्शंस में मूव कर सकता है, अपनी आईज मतलब दोनों डायरेक्शन में चल सकता है, वो है चैमलियन। सिक्स नाइन्थ क्वेश्चन है, what is the scientific name of national bird of India. National bird है जो इंडिया का, उसका साइंटिफिक नेम क्या है? तो उसका नाम है पैराक्रिस्टेटस। लास्ट क्वेश्चन है इस लेसन का हमारा, which is the world's largest butterfly. वो है बच्चों क्वीन अलेक्जेंडर्स बर्ड विंग। सबसे जो बड़ी बटरफ्लाई है उसका नेम है क्वीन अलेक्जेंडर्स बर्ड विंग। तो ये हमारा लेसन फिफ्टीन था। लेसन सेवनटीन रहेगा बच्चों, इसमें सिक्सटीन हम नहीं करेंगे, एग्जाम नहीं आने वाला आपके। नेक्स्ट लेसन हमारा प्लेनड्रोम्स। तो प्लेनड्रोम्स क्या होता है बच्चों? एक प्लेनड्रोम्स वो वर्ड होता है जिसको हम चाहे पीछे से बैकवर्ड रीड करें या फॉरवर्ड रीड करें, उसका जो प्रोनाउंस करने का जो वे है वो सेम रहेगा, मतलब उसका प्रोनाउंसिएशन सेम रहेगा। जैसे ये आपको दिख रहा है आई, तो ई वाई ई आगे से रीड करें पीछे से रीड करें, दैट विल बी सेम। तो ये कुछ पिक्स दी गई हैं, इनको आइडेंटिफाई करके हमें बताना है। It is a sense organ use to see. ऐसा वर्ड, ऐसा सेंस ऑर्गन है जो देखने के लिए हम यूज करते हैं। सबको पता है आई है, तो आई की स्पेलिंग ई वाई ई, आगे भी आई ई है पीछे भी है, तो इसको हम कहीं से भी इसको रीड करें, इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो सेम रहेगा। Second, it is a polite way to address the woman. एक कोमा मतलब एक सॉफ्ट पोलाइट वे होता है किसी भी औरत को एड्रेस करने का, वुमन को एड्रेस करने का, क्या बोलते हैं हम? मैडम। किसी भी जब लेडीज़ से बात करते हैं, लेडीज़ से बात करते हैं तो उसको मैडम बोलते हैं। It is an instrument to detect ships and planes. Planes और जो शिप्स होते हैं उसको डिटेक्ट करने का जो इंस्ट्रूमेंट है उसको बोलते हैं radar. Fourth, it is use for even and plane surface. जो प्लेन सरफेस होती है उसको, उसके लिए एक वर्ड यूज होता है लेवल। तो लेवल को हम आगे से रीड करें पीछे से रीड करें, that will be same. It is Short form for mother, mother की शॉर्ट फॉर्म मोम, तो एम ओ एम, आगे भी एम है पीछे भी एम है, तो ये भी प्लेन है। It is a short form for father, father की शॉर्ट फॉर्म क्या रहेगी? Dad. It is used an expression when amazed, जब हैरान होते हैं तब एक वर्ड यूज होता है, क्या होता है? Wow. It is the name given to mid day, mid day मतलब दोपहर का जो टाइम होता है, दिन के जो सेंटर टाइम होता है, उसके लिए वर्ड यूज होता है नून। तो एन डब आगे भी एन है पीछे भी एन है, तो दोनों ही साइड से ये नून ही रहेगा। I call my teacher as, teacher को क्या बोलते हो तुम? मैम बोलते हो ना, तो ये एम ए एम, आगे भी है एम और पीछे भी एम है। It is all what's we do, जो हम करते हैं काम, वर्क, उसको क्या बोलते हैं? डीड। तो ये छोटा सा लेसन था आपका। नेक्स्ट लेसन है नाइनटीन, सिमिलीज। बच्चों सिमिलीज को पहले समझो कि सिमिलीज होती क्या है। सिमिलीज का मीनिंग होता है बेटा, बेटा उपमा, मतलब किसी चीज़ की कंपैरिजन करना, किसी भी पर्सन की या थिंग की ऐसी चीज़ से कंपैरिजन करना जिसमें उसकी कुछ सिमिलरिटी है, कुछ सिमिलर पॉइंट्स हैं, बिल्कुल वैसा नहीं है लेकिन जैसे कहते हैं ना चाँद सा मुख, तो कोई भी मतलब इंसान है वो चाँद जैसा थोड़ा ही है, लेकिन उसके मतलब उसकी सुंदरता की, उसकी जो ब्यूटी की कंपैरिजन है वो चाँद से की गई है। तो ऐसे जैसे फ्ला मतलब फूल सा बच्चा, तो बच्चा फूल और बच्चा दो अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन वो फूल की तरह सॉफ्ट है, फ्लावर की तरह सॉफ्ट है, नाजुक है, तो इसलिए उस बच्चे की जो कंपैरिजन है वो फ्लावर से की गई है। तो एज जैसे ये देखो एग्जांपल्स, यहाँ पे आपको क्या करना है कि जो भी एज बिग मतलब इतना बड़ा, कहते हैं ना हाथी जितना बड़ा, एलिफेंट जितना बड़ा, तो एलिफेंट से हम कंपैरिजन करते हैं, कोई भी बड़ी चीज़ होती है तो हमें उस वर्ड के सिमिली राइट डाउन करनी है और आगे मीनिंग का उसके साथ मैचिंग करनी है जो मीनिंग्स दे रखे हैं। तो as big as an elephant, यहाँ पे आ गया एलिफेंट, और इसमें जो आगे मीनिंग दिए हैं बच्चों, इसमें इसका मीनिंग रहेगा वेरी बिग, सिक्स आएगा इसका आंसर। यहाँ पे आप ब्रैकेट में सिक्स कर सकते हो, बाकी मैंने सबके आगे ब्रैकेट में राइट डाउन कर दिए हैं। ये पूरी जो मीनिंग के आगे लाइन है इसमें मैंने एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे राइट करके नंबरिंग कर दिया सीरीज वाइज वन टू थ्री, और आगे इसी सीरीज के अकॉर्डिंग मैंने फिर ये ब्रैकेट में राइट डाउन कर दिए। एज बिजी, सबसे बिजी कौन सा इंसेक्ट होता है? बी, और इसका मतलब इसका मीनिंग क्या रहेगा? वेरी बिजी। तो इसका वेरी बिजी पर्सन, उसके लिए कहते हैं ना कि ये आदमी तो मधुमक्खी की तरह लगा ही रहता है, बहुत बिजी पर्सन है, तो उसका आंसर मीनिंग रहेगा वेरी बिजी। आंसर है इसका four. As black as coal मतलब वेरी ब्लैक, मतलब बिल्कुल जो डार्क कलर है, तो इसका आंसर है कम्प्लीटली ब्लैक, फाइव आंसर इसका। As brave as a lion, कोई ब्रेव होता तो उसकी कंपैरिजन किससे होती है? लोयन की, तो इसका आंसर सेकंड रहेगा very brave. As cool as a cucumber, तो कोई भी मतलब जिसका नेचर कूल होता है, थोड़ा सा ठंडा नेचर का होता है, जिसमें टॉलरेंस करने की पावर ज़्यादा होती है, उसकी कंपैरिजन किससे करते हैं? मतलब इतना कूल है कि जैसे कुकुम्बर, तो इसका जो आंसर रहेगा थर्ड रहेगा कूल नेचर्ड पर्सन, मतलब जिसका स्वभाव नेचर बिहेवियर सही है।
As sweet as sugar, जितना इतना मीठा मतलब शुगर जितना, तो इसका क्या रहेगा, इसका आंसर आपका ये नीचे बच्चों वेरी स्वीट पर्सन, फोर्टीन रहेगा इसका। एज गुड एज गोल्ड मतलब सोने जैसा खरा, सोने जैसा अच्छा, तो इसका आंसर आपका नाइन रहेगा, very good and obedient. As gentle as a lamb, जब भी कोई जेंटल होता है तो उसकी कंपैरिजन लैम्ब से की जाती है, तो इसका आंसर फर्स्ट रहेगा very gentle. As light as a feather, feather होता है बच्चों पंख, मतलब पंख से हल्का कुछ भी नहीं होता, तो जब भी कोई चीज़ लाइट होती है तो उसकी कंपैरिजन फेदर से करते हैं, तो इसका मीनिंग क्या रहेगा, very light. Next as quick as silver, lighting होती है ना जैसे, मतलब लाइटनिंग जैसे बिजलियाँ चमकती हैं, उसकी जो चीज़ क्विक होती है तो उसकी कंपैरिजन उससे की जाती है। तो टेन का आंसर रहेगा बच्चों आपका टेन, इसका आंसर रहेगा eight, very quick. As slow as tortoise, सबसे जो स्लो होता है एनिमल है वो कौन सा है, टोर्टोइज है, तो इसका आंसर रहेगा आपका thirteen, very slow. As sour as vinegar, सबसे खट्टा क्या होता है, विनेगर, तो इसका आंसर रहेगा टेन, वेरी सोर, बहुत खट्टा। As timid as it rapid rabbit, तो रैबिट सबसे तीव्र होता है, तो इसकी, इसका मीनिंग क्या हुआ आपका, very timid, eleven. As wise an as an owl, owl सबसे ज़्यादा वाइज और बुद्धिमान होता है, मतलब कनिंग टाइप का कह सकते हैं उसको, तो वो उसका मीनिंग रहा आपका ट्वेल्व है, वेरी वाइज। नेक्स्ट है हमारा लेसन जो है वो होमोफोन्स। होमोफोन्स क्या होते हैं बच्चों, होमोफोन्स को सबसे पहले आप मीनिंग को समझिए। होमोफोन्स होते हैं ऐसे वर्ड जिनकी जो स्पेलिंग्स होती है और जिनका मीनिंग होता है वो डिफरेंट होता है, but they are pronounced in the same way, लेकिन उनको प्रोनाउंस करने का जो वे होता है, उनका प्रोनाउंसिएशन है वो सेम होता है। जैसे ब्रेक ब्रेक फर्स्ट एग्जाम्पल में देखिए, लेकिन मीनिंग दोनों का डिफरेंट है। तो फर्स्ट एग्जाम्पल रीड करते हैं हमें, वी जो भी हमें सही आंसर है उसको सिलेक्ट करना है। We have our break at ten thirty M, break जैसे लंच ब्रेक है, तो इस तरह जो भी हम ब्रेक लेते हैं, मतलब बीच में गैप लेते हैं, रेस्ट लेते हैं, मूवी के बीच में ब्रेक आता है तो उसको ब्रेक बोलते हैं। तो बी आर ई ए के, और एक होता है बी आर ए के, उसका मीनिंग होता है बच्चों तोड़ना। नेक्स्ट है I don't know whether to take my umbrella or not. अब देखो इसमें एक तो W A T H A R है, इसका मीनिंग है बच्चों मौसम, वेदर। एक है डब्ल्यू एच ए मतलब कि मैं नहीं जानता कि अम्ब्रेला लेके जाऊँ और ना जाऊँ, तो यहाँ पे डब्ल्यू एच ए आएगा। I don't know weather, ये मौसम वाला वेदर नहीं आएगा क्योंकि उसके आगे फिर टू नहीं आता। और आपकी जो बुक है उसमें आंसर की में रॉन्ग दिया हुआ है। I received my parcel in mail the next morning. एक एम ए एल ई मेल होता है, जैसे मेल का अपोजिट क्या होता है, फीमेल, मतलब पुरुष, पुरुषों के लिए, जेंट्स के लिए जो वर्ड यूज होता है मेल। तो ये मुझे अपना पार्सल मतलब नेक्स्ट मॉर्निंग मुझे रिसीव किया। वैसे सेंटेंस के अकॉर्डिंग नेक्स्ट मॉर्निंग ये रॉन्ग दे रखा है, I will receive आना चाहिए यहाँ पे, ग्रामेटिकली सेंटेंस रॉन्ग है, बट यहाँ पे जो आपसे आंसर पूछा गया वो आएगा M A I L, mail मतलब पोस्ट से मुझे मिला। The Plane took off on time this morning. तो यहाँ पे कौन से वाला प्लेन आएगा? हवाई जहाज वाला, P L A N E. Next है we went to their house for lunch. एक टी एच ई आर ही होता है, वो आता है बच्चों, जैसे यहाँ वहाँ प्लेस के लिए यूज़ करते हैं। एक T H E I R होता है, इसका मतलब उनके, उनके घर लंच के लिए हम गए। We saw deer into the zoo. अब दो डियर हैं, एक डी ई ए आर है, उसका डियर क्या होता है जो सैल्यूटेशन के लिए यूज़ करते हैं, जैसे डियर ब्रदर डियर मदर, वो स्पेलिंग उसकी होती है। तो यहाँ पे हिरण देखा उसने, तो हिरण के लिए स्पेलिंग सभी को पता है ना, D double E R. Next है she wash her hair every day every other day, मतलब हर एक दिन छोड़ के एक दिन वो अपना जो हेयर है वो वॉश करती है। तो यहाँ पे पता है ना हेयर की स्पेलिंग तो यही होती है, अच्छे आ रही तो खरगोश होता है। Next the ocean was a beautiful shade of blue. तो पानी का कलर कैसा होता है ओशन का, समुद्र का कलर ब्लू होता है ना पानी का, तो यहाँ पे ये वाला ब्लू आएगा, B L U E. Next है the scene in the movie was very impressive. जो सीन था काफ़ी इम्प्रेसिव था। तो सीन एक एस डब्ल्यू एन सीन वो तो होता है जैसे देखना, जैसे हम आपकी नोटबुक कई बार चेक करते हैं तो उसमें सीन डाल देते हैं ना, वो वाला सीन। ये सीन है एस सी एन ई, ये आएगा यहाँ पे, इसका मीनिंग है दृश्य। Next I would like to go to Disneyland for my birthday. एक T W T double O है, इसका मीनिंग होता है बच्चों भी, तो ये यहाँ पे नहीं आएगा, मैं डिज्नीलैंड गया मतलब मुझे अपने बर्थडे पे वहाँ पे जाना पसंद करूँगा। I like to write in my diary each day. तो ये डब्ल्यू आर आई टी लिखने के लिए है, डायरी में तो हम राइट करते हैं ना, और जो आर आई जी एस टी होता है उसका मीनिंग होता है सही, correct. I am going to London the next week. जो डब्ल्यू ई ए के वीक है उसका मीनिंग होता है कमज़ोर, तो यहाँ पे नेक्स्ट वीक मतलब ये सप्ताह के सेंस में है, तो इसमें आएगा W double E K. I ate a large piece of pumpkin, तो यहाँ पे पी आई ई सी ई आएगा बच्चों, क्योंकि इसका मीनिंग होता है टुकड़ा, पंपकिन का एक टुकड़ा खाया। और जो पी ई ए सी ई है उसका मीनिंग क्या होता है, शांति। नेक्स्ट है the black, the black bear grabbed a fish to eat. तो ये बियर, काला जो बियर था, रीछ था, उसने किसको खाया, फिश को खाया। तो यहाँ पे ये वाला बियर आएगा, बी ए आर ई, उसका मीनिंग होता है जैसे बेयर्ड आइज, मतलब नंगी आँखों, कोई भी बेयर होता, बेयर होता है नंग, नंगा होना, नंगा, जैसे नंगी आँखों से कोई देखना। I will see it tomorrow, तो इसमें आई जो ई वाई ई है वो तो पता है हमें आँख होती है, तो सब्जेक्ट क्या है हमारा यहाँ पे, I will see it tomorrow. तो ये लेसन भी हमारा बिल्कुल ही छोटा सा था। अब है साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट। तो इस लेसन में हमें कुछ डेफिनेशन दी गई है, उसके अकॉर्डिंग हमें उस इंस्ट्रूमेंट का नेम बताना है। तो ये है आपका फर्स्ट, It is use to measure blood pressure of a person. किसी भी पर्सन का ब्लड प्रेशर चेक करने के लिए कि इंस्ट्रूमेंट यूज होता है, उसका नेम क्या है? देखो बच्चों, काफ़ी लंबी स्पेलिंग है, स्पाइक मोमेनोमीटर। इसको ऐसे पढ़ो, स्पाइग मोमेनोमीटर। कौन सा इंस्ट्रूमेंट है? Sphygmomanometer. Next, it is used by the doctors to hear the sound of heart beat और ब्रीदिंग फ्रॉम द लंग्स। हमारे जो लंग्स की ब्रीदिंग की या फिर हार्ट बीट की, मतलब दिल के धड़कने की जो आवाज़ है, डॉक्टर उसको सुनने के लिए क्या यूज करते हैं? जब हम डॉक्टर के जाते हैं तो देखते हैं ना, जब भी हमें खांसी वगैरह की प्रॉब्लम होती है तो स्टेथोस्कोप लगा के हमारी हार्ट बीट सुनते हैं doctor. Next, it is use to check the speed of wind. Wind wind की जो स्पीड है उसको देखने के लिए, चेक करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है वो है विंड मिल। नेक्स्ट है, it is use to locate the ships and planes. Planes और जो शिप्स हैं उनको लोकेट करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है radar. It is use to see distant objects by looking through the lenses. Lenses के थ्रू, मतलब लेंसेज के जरिए दूर की चीज़ें देखा जाता है, उस इंस्ट्रूमेंट का नाम है बाइनोक्यूलर्स। नेक्स्ट है बच्चों, it is use to measure the body temperature. Body temperature करने के लिए घरों में सबके ही होता है thermometer. Next, it is use to see very small organisms और सेल अंडर द लेंस। बहुत छोटे छोटे जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको देखने के लिए क्या यूज़ करते हैं? Microscope. It is use to measure the relative density of milk. Milk की डेंसिटी को मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है वो है आपका lactometer. Next, it is use to communicate with distant people at any point of time and place. किसी भी समय, किसी भी जगह पर, किसी भी दूर स्थित आदमियों से बात करने के लिए, कम्युनिकेट कम्युनिकेट करने के लिए कम्युनिकेट करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है सभी को पता है, वो आपका टेलीफोन। पहले लैंडलाइन होते थे ज़्यादा, अब सारा जो उनकी जगह किसने ले ली है? फ़ोन ने, मोबाइल फ़ोन ने ले लिया। ये लास्ट लेसन रह गया आपके एनुअल जो एग्जाम्स हैं उनके सिलेबस का। Space and solar system. Space होता है अंतरिक्ष, अंतरिक्ष और जो हमारा सोलर सिस्टम है उसके बारे में हम रीड करेंगे। तो इसमें हम देखते हैं कि कुछ फेमस एस्ट्रोनॉट्स जो और कुछ कैलेस्ट्रियल बॉडीज हैं उनके बारे में रीड करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, the first Indian to go into space was. Indian, देखो ये वर्डिंग आपको ध्यान से रीड करने हैं पेपर में। यहाँ पे इंडियन पूछा गया है, अमेरिकन पूछा गया है या फर्स्ट पूछा गया है। मतलब अगर अकेला फर्स्ट पूछा जाता है that means in the world, फिर वो वर्ल्ड में पूछा गया है। तो यहाँ पे इंडियन वर्ड है, तो ऐसा पहला इंडियन कौन था जो स्पेस में गया था? वो था राकेश शर्मा। नेक्स्ट है, an American America astronaut became the person first person to step on the moon. America का एस्ट्रोनट था ये और पहला आदमी बन गया था पूरे वर्ल्ड में जो मून पे गया था, मतलब जिसने मून पे अपना कदम रखा। पहली बार जो मून पर गया वो था नील आर्मस्ट्रॉन्ग। कौन था वो? Neil Armstrong. थर्ड है बच्चों, telescope is an instrument to see celestial objects. जो कैलेस्ट्रियल मतलब ऊपर जो अंतरिक्ष में जो चीज़ें हैं उनको देखने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट है वो है telescope. The first first Russian Artificial satellite to go around the earth was, जो रूस के द्वारा बनाया गया आर्टिफिशियल एक सैटेलाइट था और वो मतलब to go around the earth, पूरी पृथ्वी के इर्द गिर्द घूमने के लिए भेजा गया था रूस के द्वारा, वो था स्पुतनिक फर्स्ट। फाइव है Yuri Gagarin was the first man to go into the space. जो वर्ल्ड का पहला इंसान था जो स्पेस में गया था वो था यूरी गागरिन। नेक्स्ट है Chandrayaan first spacecraft marked the Indian first mission to the moon in 2008। जो हमारा चंद्रयान फर्स्ट था वो इंडिया के द्वारा भेजा गया पहला मिशन था 2008 में जो भेजा गया था स्पेस में। नेक्स्ट है बच्चों the permanent research station in space. Permanent एक रिसर्च स्टेशन है स्पेस में, उसका नाम है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। नेक्स्ट है full form of ISRO. ISRO की जो फुल फॉर्म है वो है Indian space research organisation, Indian space research organisation. तो ये था बच्चों आपका जो सिलेबस था। कुछ लेसन्स की मैंने पहले आपको वीडियो भेज दी थी, अब ये जो बच्चे हुए पेंडिंग लेसन थे इनकी वीडियो भी मैंने आपको प्रोवाइड करवा दी है। आई होप कि आप अच्छे से इसको समझोगे और लर्न करोगे। All the best.